Hey guys, welcome back to my channel. तो आज है diet challange का लास्ट डे, यानी कि Day 7. तो आज का diet ख़त्म होने के बाद इसका मतलब ये नहीं है कि आप कल से कुछ भी जंक खा सकते हैं। नहीं, आपको एक हेल्दी diet में रहना है, वर्कआउट करनी है, बहुत सारा पानी पीनी है। और ये 7 डेज़ में आपका कितना weight घटा है मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहती हूँ। ये है Nature Sure का वेट लॉस कैप्सूल्स जो मेरे पास रिव्यू के लिए भेजी गई है। ये प्रोडक्ट मेरी एक फ्रेंड भी यूज़ की है और ये कैप्सूल लेने के साथ-साथ वो एक हेल्दी diet फॉलो करके उसे एक अच्छा रिज़ल्ट मिला है। ये 100% नेचुरल इंग्रेडिएंट से बना है। इसे आप Ayurvedic मेडिसिन भी बोल सकते हैं, जो कि 100% सेफ और वेट लॉस के लिए बहुत ही इफ़ेक्टिव है। ये हमारे बॉडी के फैटी टॉक्सिन्स को यूरिन के थ्रू पास करने में हेल्प करता है, हमारे एनर्जी लेवल को बढ़ाता है और थकावट को दूर करते हैं। इसे छोड़ के भी ये कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड्स को रिड्यूस करने में हेल्प करता है। हमारे बॉडी में इलेक्ट्रोकेमिकल बैलेंस को रिस्टोर करता है, जो फिटनेस के लिए बहुत ही ज़रूरी होता है। It also prevents disorder like insulin resistance, hypertension, blocked arteries and malfunction of lipid, kidney and gall bladder. ये Nature Sure Agnimantha weight loss formula का जो सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग है, ये बॉडी फैट्स को यूरिन के थ्रू निकालता है और नेचुरली वेट लॉस होता है। बॉडी में एक्सेसिव फैटी टिश्यू को ये जमने नहीं देता है। इसे लेने से हमारे एनर्जी लेवल हाई रहता है और बॉडी में जो कैलोरीज फैट में कन्वर्ट होता है उसे ये होने नहीं देता है, इसीलिए जल्दी वेट लॉस होता है। इसे कैसे लेना है? सुबह ब्रेकफास्ट से 15 मिनट पहले एक कैप्सूल लेना है और बेस्ट रिजल्ट के लिए एक हेल्दी diet फॉलो करें। इसमें 60 वेजिटेरियन कैप्सूल रहते हैं जो आपके 2 महीना तक चला जाएगा। प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन इसे ना लें और अगर आप कोई सीरियस मेडिकेशन के अंदर हो तो इसे लेने से पहले अपने डॉक्टर से पूछ लें। अगर आपको ये ख़रीदना है तो मैं इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप लिंक पे क्लिक करके इसे ख़रीद सकते हैं। तो चलिए आज का diet स्टार्ट करते हैं। सुबह उठ के एक नींबू का रस निचोड़ के गर्म पानी के साथ मिला के मैं वो ले रही हूँ। अगर आप एप्पल साइडर विनेगर और वार्म वाटर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और ब्रेकफास्ट में आज मैं ले रही हूँ ओवरनाइट ओट्स। ये मैं कल बना के रखी थी। थोड़ा सा चॉप किया हुआ एप्पल, ग्रेप्स, तरबूज, इसके साथ 4 टेबलस्पून ऑफ ओट्स और लो फैट मिल्क ऐड किया मैं। आप मिल्क के बदले में दही भी ऐड कर सकते हैं, पर लो फैट दही ऐड करें। और इसमें आप और भी फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं आपके पसंद का। तो मैं, मेरे पास यही अवेलेबल था तो मैं यही ऐड कर लिया। तो इसके साथ मैं, अ, चिया सीड ऐड कर रही हूँ। तो मैं चिया सीड को थोड़ा सा सोक करके रखी थी आधा घंटा पहले, उसे मैं ऐड कर दे रही हूँ। आप नॉर्मल चिया सीड भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये हम ओवरनाइट रखेंगे तो ये ऑटोमेटिकली फूल जाएगा।
इसे अच्छे से मिक्स करें और ओवरनाइट फ्रिज में रख दें। सुबह जब आप ब्रेकफास्ट लेंगे तब इसमें आप ऑर्गेनिक हनी ले सकते हैं, पर कोई भी चीनी ऐड ना करें। तो ये देखिए सुबह मेरा ब्रेकफास्ट तैयार है। नेक्स्ट लंच। लंच में लेना है वेजिटेबल दाल। इसके लिए एक चम्मच कोकोनट ऑयल को गर्म करें और उसमें चॉप किया हुआ प्याज, कैप्सिकम और गाजर डाल दें। एक से डेढ़ मिनट भून ले। फिर इसमें थोड़ा सा रॉक सॉल्ट पाउडर ऐड करें और दो मिनट फ्राई करें। आप इसमें आपके पसंद का भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं। ये फ्राई हो जाने के बाद इसमें मैं बॉईल किया हुआ दाल ऐड करूँगी। दाल बॉईल करते वक्त मैं इसमें थोड़ा सा रॉक सॉल्ट पाउडर, हल्दी पाउडर, चॉप किया हुआ गार्लिक और ग्रीन चिली डाल के बॉईल कर लिया था। तो इसे अभी डाल दिया और इसे दो से तीन मिनट पका लूँगी। फिर इसमें चॉप किया हुआ धनिया पत्ता ऐड करूँगी और हमारा वेजिटेबल दाल तैयार है। इसे एक बोल लेना है, ये बहुत ही फिलिंग है। इसके साथ एक क्यूकम्बर भी लेना है। लंच के पंद्रह मिनट बाद एक कप ग्रीन टी लेना है। इवनिंग स्नैक में आज मैं ले रही हूँ वाटरमेलन जूस। अगर आपके पास जूसर ना हो तो इसको मिक्सचर ग्राइंडर में चला के इसका पेस्ट बना ले, फिर इसको छान के इसका जूस निकाल ले। अब ग्लास में थोड़ा सा रॉक सॉल्ट पाउडर डालें, आधा नींबू का रस डालें और जूस डाल दें। तो ये हमारा वाटरमेलन जूस तैयार है। लास्ट मील डिनर। डिनर में आज मैं पनीर सूप लूँगी। पनीर का सूप का रेसिपी मैं आपसे पहले भी शेयर कर चुकी हूँ, तो इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी या फिर आप वीडियो के एंड पे भी देख सकते हैं। और आज का diet challange का Day 7 यही ख़त्म होता है। वीडियो पसंद आई तो हर बार की तरह इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन मिले। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए हेल्दी खाएं और स्वस्थ रहें।